तो फ्रेंड्स एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Visvaa. तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft word में वॉच का सिंबल हम कैसे बनाते हैं, और वो भी अलग-अलग टाइम का। ऐसा नहीं कि सिर्फ एक ही टाइम का वॉच का सिंबल, अलग-अलग टाइम का वॉच का सिंबल आप बना पाएंगे। और इसके लिए मैं आपको ऑल्ट की बताऊंगा, ठीक है, यानी कि शॉर्टकट बताऊंगा, कोई लंबा चौड़ा मेथड नहीं है। बस इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए।
अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अलग-अलग टाइम की जो घड़ियां हैं उनके सिंबल हमने यहाँ पर बनाए हुए हैं। तो सबसे पहले मैं आपको पहली वाली घड़ी का जो सिंबल है इसके लिए कोड बताऊंगा, फिर उसी कोड में छोटा-छोटा मॉडिफिकेशन करके हम बाकी घड़ियों के जो सिंबल है वो बनाएंगे, ठीक है। तो पहली वाली घड़ी के लिए, अ, शॉर्टकट है वन एफ फाइव फाइव जीरो, ठीक है। उसके बाद ऑल्ट के साथ आपको एक्स बटन प्रेस कर देना है, तो देखिए पहला वाला बन गया। अब इसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैं वन एफ फाइव फाइव जीरो की जगह वन कर दूं और ऑल्ट के साथ एक्स बटन दबाऊं तो देखिए दूसरा बन गया। फिर इसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं। अब मैं यहाँ पे वन एफ फाइव फाइव टू कर दूं और ऑल्ट के साथ एक्स बटन, बटन दबाऊं तो देखिए तीसरा बन गया। इसी तरीके से आप श्रृंखला में आगे बढ़ते जा सकते हैं और यहाँ पर ये जो घड़ियां हैं इनके सिंबल बना सकते हैं।